खरीफ सीजन अपने पीक पर है, जिसके तहत एक तरफ धान की रोपाई बुआई की प्रक्रिया पूरी हो गई है तो वहीं दूसरी तरफ अगेती किस्म का धान तैयार होने की तरफ बढ़ रहा है, जिसे देखते हुए कई राज्य धान खरीदी प्रक्रिया शुरू करने की तैयारियां कर चुके हैं। लेकिन इन सब के बीच कई राज्यों में धान की फसल पर सूखे के असर को लेकर सभी चिंतित है। इस वजह से इस साल धान के रकबे में कमी आई है तो वहीं केंद्रीय खाद्य मंत्रालय ने चावल के उत्पादन में कमी का अनुमान जारी किया है। हालांकि मौजूदा परिस्थितियां धान की फसल पर सिर्फ सूखे की मार की तरफ इशारा नहीं कर रही। मसलन इस बार देश में सूखे के साथ ही बौने रोग से भी धान की फसल खराब हुई है। इस वजह से चावल का उत्पादन अनुमान से भी कम हो सकता है। आइए समझते हैं कि सूखे की वजह से धान के रकबे में कितनी कमी आई और इस वजह से चावल के उत्पादन में कितनी कमी आने का अनुमान है। वहीं बौने रोग की वजह से भी कहां-कहां और कितनी कितनी फसल खराब होने का अनुमान सामने आया है। दरअसल मानसून में कम बारिश यानी सूखे की वजह से इस बार बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश में धान की फसल प्रभावित हुई है। इस वजह से पिछले साल की तुलना में धान के रकबे में चार चार दशमलव नौ फीसद कम है। असल में देश भर में धान की बुआई का कुल रकबा उनतालीस दशमलव तीन मिलियन हेक्टेयर बताया गया है, जो कि एक साल पहले की तुलना में चार दशमलव नौ फीसद कम है। वहीं 2016-17 से लेकर 2020-21 में खरीफ धान का औसत वार्षिक रकबा उनतालीस दशमलव सात मिलियन हेक्टेयर था। केंद्रीय खाद्य सचिव ने बीते शुक्रवार को खरीफ सीजन में चावल के उत्पादन का अनुमान जारी किया था, जिसमें उन्होंने धान की बुआई कम होने की वजह से चावल के उत्पादन में कमी आने का अनुमान जारी किया। खाद्य सचिव की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार पिछले साल की तुलना में 10 से 12 मिलियन टन कम होने का अनुमान लगाया गया है। हालांकि इसे उन्होंने प्रारंभिक अनुमान बताया है। वहीं पंजाब में बौने रोग की वजह से इस बार चौंतीस हजार हेक्टेयर धान की फसल पर असर पड़ने का अनुमान है, जिसमें मोहाली में 6,440 हेक्टेयर, पठानकोट में 4,520 हेक्टेयर तो गुरदासपुर में 3,933 हेक्टेयर फसल प्रभावित हुई है। वहीं लुधियाना में 3500 हेक्टेयर और पटियाला में भी 3500 हेक्टेयर की धान की फसल में बौने रोग प्रभाव देखा गया है। राज्य के कृषि विभाग ने प्रभावित क्षेत्रों में औसतन पाँच फीसद फसल नुकसान का अनुमान लगाया है। धान में बौने रोग के मामले पंजाब के साथ हरियाणा और हिमाचल में भी सामने आए हैं। जानकारी के मुताबिक हरियाणा में भी तीस हजार हेक्टेयर से अधिक फसल बौने रोग की चपेट में है। अकेले कुरुक्षेत्र में ही चौदह हजार हेक्टेयर फसल पर बौना रोग दिखाई दिया है। हिमाचल प्रदेश में इस खरीफ सीजन धान उत्पादन में लगभग दस फीसद की कमी आने की उम्मीद लगाई गई है, जिसका मुख्य कारण धान का बौना रोग है। बौने रोग की वजह से अकेले सिरमौर जिले में लगाई गई धान की कुल फसल का 20 से 50 फीसद हिस्सा खराब हो चुका है।
ऐसे में माना जा रहा है कि आगे चलकर चावल का उत्पादन गिर सकता है। Bureau report, market times TV.